नमस्कार दोस्तों, बहुत साथ आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही खास और एक बहुत ही ज़रूरी टॉपिक के ऊपर। दोस्तों, यहाँ पर हम आपके जो सवाल होते थे, जो आपके डाउट्स होते थे, उन्हें यहाँ पर पूरा क्लियर करने की कोशिश करेंगे और यहाँ पर हम आपको BPL card की कंप्लीट डिटेल देंगे कि BPL card क्या होता है, किन लोगों को मिलता है, उनकी Eligibility क्या है और इसका लाभ क्या होता है। दोस्तों, यहाँ पर BPL card से जो आपके सवाल होते थे उन्हें हम यहाँ पर क्लियर करने की कोशिश करेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो लगातार आप तक मिलती रहे। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं कि BPL card आखिर होता क्या है। दोस्तों BPL card का मतलब होता है BPL below poverty line. Below poverty line यानी कि गरीबी रेखा से नीचे। अब आप में से बहुत से लोगों के अंदर ये सवाल उठता होगा कि जो बिलो पॉवर्टी लाइन है वो लाइन आखिर है क्या, यानी कि गरीबी रेखा है क्या, कैसे आप पता करेंगे कि गरीबी रेखा से आप नीचे आते हैं या ऊपर। तो दोस्तों भारत के अंदर अलग-अलग राज्यों के अंदर गरीबी रेखा जो है वो अलग-अलग निर्धारित की गई है। यानी कि हरियाणा है तो हरियाणा में गरीबी रेखा अलग है और अगर आप बिहार में हैं तो बिहार के अंदर गरीबी रेखा अलग हो सकती है, यानी कि निर्धारण अलग हो सकता है। अब आप इस तरह से समझ सकते हैं कि बिहार के अंदर मान लीजिए आपके परिवार की सालाना आय अगर 10 से पंद्रह हज़ार रुपये से कम है तो आप गरीबी रेखा के अंदर आ सकते हैं। वहीं हरियाणा के अंदर ये जो सीमा है वो बीस हज़ार तक है। तो दोस्तों ये आपको खुद ही पता करना पड़ेगा कि आपके स्टेट के अंदर गरीबी रेखा क्या निर्धारित की गई है। ये आप अपने प्रधान या आप किसी से भी आसपास पता कर सकते हैं और इसी से आप जान सकते हैं कि आप गरीबी रेखा से नीचे आते हैं या ऊपर। ठीक है, अब दूसरी हम बात करते हैं कि किन लोगों को मिलता है। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो गरीबी रेखा से नीचे जो आते हैं उन्हीं लोगों को ये कार्ड इशू किया जाता है। यानी कि अगर मान लीजिए आपके राज्य के अंदर गरीबी रेखा पंद्रह हज़ार तय की गई है, यानी कि अगर आप पूरे सालाना आपके परिवार की वार्षिक आय जो पंद्रह हज़ार है, अगर आप उस लिमिट में आते हैं तो आपको ये कार्ड इशू किया जाएगा। अब बात करते हैं कि इसका फ़ायदा क्या होता है। तो दोस्तों BPL card का फ़ायदा ये होता है कि इससे आपको बहुत ही सस्ते दामों में आपको राशन दिया जाता है या राशन आपको मिलता है बहुत ही सस्ते दामों में। जी हाँ, यही इसका एक मुख्य काम होता है। और इसी के साथ BPL card होल्डरों को बहुत सारी जो सरकारी जो योजनाएं होती हैं उसके अंदर भी लाभ मिलता है। ज़्यादातर लाभ आपको इसी कार्ड के साथ आपको मिल सकता है। ठीक है, तो ये इसके फ़ायदे हैं, ये इसके लाभ हैं। और दोस्तों किन लोगों को मिलता है वो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। तो इसके अंदर ऐसी कोई ज़्यादा बात नहीं है, सिर्फ यही चीज़ है। आपके अंदर यही डाउट रहता था कि किन लोगों को मिल सकता है, तो वो गरीबी रेखा से नीचे वालों को मिलता है। इसका लाभ क्या होता है, इसका लाभ आप विभिन्न सरकारी योजनाओं के अंदर आप इसका लाभ ले सकते हैं, जो फ्री की योजनाएं आती हैं या बहुत सारे जो लाभ सरकार देती है, तो इस कार्ड होल्डर वाले लोगों को ये सभी योजनाएं जल्दी मिल जाती हैं। ये इसका बहुत बड़ा फ़ायदा है। दोस्तों इससे आपको सरकारी राशन तो मिलता ही है और बहुत ही कम दामों पर मिलता है, ये भी इसका एक बहुत बड़ा फ़ायदा होता है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको BPL card से जुड़ी हुई सारी समस्याएं जो आपके अंदर आती थी, जो आपने हमें पूछी थी, हमने यहाँ पर क्लियर कर दी होगी। अगर फिर भी आपके कोई डिटेल्स या डाउट हो तो हमसे आप पूछ सकते हैं। और कार्ड और BPL card के बीच के अंतर हमने आपको पहले भी बताया हुआ है, आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं उसकी वीडियो। और दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि हमारी नई नई वीडियो लगातार आप तक मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे बहुत ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।